करके बैठे हुए विरुजगार्थ उनके लिए सरकार ने वन साफ वन इस्टाप यूजना के उत्तहत चैन किया गया है और हम लोग यहां पर अपना प्रसिच्छन लेने के लिए आये हुए हैं जिससे हम लोग अपनी दसा और तिसा दोनों बदलने के लिए तरपन हैं यहां से ट्रेनिंग करने की उपरां हम लोग अपनी विवसाय में अलिवाती निपूर होकर जुड़ जाएंगे और अपनी क्या लगता है कि यहां से प्रसिच्छर प्रात करने के बाद स्वरोजगार को फिरित होंगे और स्वरोजगार अपनाएंगे हां बिल्कूल क्योंकि हम लोग बहुत दिनों से जिसे पढ़न लिखकर घर पर बैठे हुए थे और यह सरकार की जो यूजिना है वह बहुत ही अच्छी है इसके माध्यम से हम लोग यहां निश्चित हो गया है कि हम लोग क्रिषी के इसना टक उद्यमी होंगे तो गुवा बहतर क्रिशी का प्रसार कारे कर सकेंगे इनका चैन करके आरसेटी के माध्यम से इनको स्वरोजगार की ट्रेनिंग दिलाए है और कुल 4 लाक रूपय का प्रजेक्ट है जिस परकी 60,000 रूपया 42,000 रूपया इंटेंडड back ended subsidy के रूप में जो कि ब्याज अनुदान के रूप में होगा और बारा हजार रुपया यानि कि एक हजार रुपया प्रतिमा 50% या एक हजार रुपया ये किराय का मकान अगर लेते हैं तो उसके लिए और शेश अनुदान की राशी रहेगी और इसके माध्यम से फिर इनको खाद बीच और पेस्टी साइट के जो लाइसेंस हैं वह हम इनको मुफ में उपलब्द कराते हैं जिससे कि यह एक अच्छे उद्यमी होकर क्रिशी का प्रचार पसार करें और योजनाओं का भी संचालन करें